बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 187 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 187 है named pipe client connections. Previously हमने देखा था कि सर्वर एंड के ऊपर जब एक नेम पाइप क्रिएट करते हैं तो कैसे क्रिएट करते हैं, उसके फिर मल्टीपल इंस्टेंसेस कैसे होते हैं, बनते हैं। अब हम ये देखेंगे कि क्लाइंट एंड के ऊपर जो एक नेम्ड पाइप बन गई हुई है तो क्लाइंट उस नेम्ड पाइप के साथ कैसे कनेक्ट करेगा। तो कनेक्ट करने का तरीका बड़ा सिंपल है, उसने क्रिएट फ़ाइल का इस्तेमाल करना है। क्रिएट फ़ाइल की मदद से वो किसी भी नेम्ड पाइप के साथ अगर वो वैलिड है, क्लाइंट जो है उसको कनेक्ट कर सकता है। तो क्रिएट फ़ाइल को उसने कैसे यूज़ करना है या नेम्ड पाइप को उसने कैसे स्पेसिफाई करना है वो हम देखते हैं। तो अगर तो दोनों क्लाइंट और सर्वर दोनों सेम कंप्यूटर के ऊपर हैं तब तो तरीका बड़ा सिंपल है, वही तरीका है जो सर्वर के अंदर नेम्ड पाइप क्रिएट करने का तरीका है। उस केस के अंदर आप उसी तरह से ही डॉट को यूज़ करते हुए पाइप और आगे पाइप नेम स्पेसिफाई करेंगे। अगर वो किसी और सर्वर के ऊपर है, क्लाइंट जो है जो सर्वर है वो किसी और कंप्यूटर के ऊपर है, तो फिर उस कंप्यूटर का नेटवर्क नेम आपको यहाँ पे इस तरीके से यूज़ करना पड़ेगा कि सर्वर नेम और फिर पाइप और आगे फिर पाइप नेम इस्तेमाल होगा। तो क्रिएट फ़ाइल के अंदर जहाँ पे आपने फ़ाइल नेम स्पेसिफाई किया, फ़ाइल का पैथ स्पेसिफाई किया, वहाँ पे आप पाइप का पैथ स्पेसिफाई करेंगे और इस तरीके से अगर वो पाइप अवेलेबल है, नेम्ड पाइप अवेलेबल है, तो वो नेम्ड पाइप चाहे लोकल में हो चाहे रिमोट कंप्यूटर के ऊपर हो, वो एक्सेस हो जाएगी। अगर लोकल कंप्यूटर के ऊपर आप एक्सेस कर रहे हैं किसी नेम्ड पाइप को, तो ये डॉट का इस्तेमाल करना जो है ये ज़्यादा एफिशिएंट है। डॉट से ये होता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम को रेडीली पता लग जाता है कि ये रिसोर्स जो है ये लोकल रिसोर्स है। अगर आप उससे उसका लोकल होस्ट नेम स्पेसिफाई कर देंगे तो उस केस के अंदर थोड़ी सी परफॉर्मेंस डिग्रेडेशन आ जाती है, उसको नेटवर्क से चेक करना पड़ेगा ये वही कंप्यूटर है, और फिर वो वेरीफाई करके उसको उस तरीके से मैप करेगा। तो डॉट का इस्तेमाल करना एफिशिएंट है अगर दोनों सेम कंप्यूटर के ऊपर अवेलेबल है।